अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं एक नई प्रोडक्ट के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। ये korneez का नया चॉक corn आया है और ये choclate पॉपकॉर्न्स हैं। ये मुझे बहुत ही मज़ेदार लग रहे हैं। ये लोकल पाकिस्तानी प्रोडक्ट है और मैंने ज़िंदगी में choclate पॉपकॉर्न्स पहली दफ़ा देखे हैं। तो नए आने वाले हाज़रीन प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए मज़ीद इस तरह की प्रोडक्ट्स का रिव्यू लेके आऊँ। और ये आप देख सकते हैं मज़ेदार लग रहे हैं। और इसमें जो प्रोडक्ट इंग्रेडिएंट्स डाले हुए हैं, popcorn, corn syrup, white sugar, brown sugar, cocoa powder है। तो ये हम ट्राई करते हैं। सबसे पहले इसको हम अनबॉक्स करेंगे। जैसे ही मैंने ओपन की है, मुझे choclate की बहुत स्ट्रॉन्ग सी महक मेरे आई है मुंह में। तो इसको मैं मज़ीद ओपन करता जा रहा हूँ। और जैसे जैसे मैं इसको ओपन कर रहा हूँ, मुझे choclate की स्मेल आ रही है। ये अंदर से मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी कि ये इतना कम होंगे। ये देखें, ये अंदर से तकरीबन आधे से ज़्यादा खाली हैं। ये पैकेट हंड्रेड रुपीज़ का मुझे मिला है। तो हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से इसमें popcorn बहुत थोड़े से हैं। तो ये मैं इनको कहूँगा कि इनको प्राइस थोड़ी कम रखनी चाहिए थी, क्योंकि इंट्रोडक्टरी प्राइस है। तो ये हंड्रेड मुझे मिला है। हंड्रेड के हिसाब से ये मुझे थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है प्राइस। तो ये आप देख सकते हैं, अंदर से बिल्कुल डार्क ब्राउन है, अंदर से बिल्कुल डार्क ब्राउन है और ये काफ़ी मज़ेदार लग रहे हैं। तो आइए इसको टेस्ट करते हैं। इसका टेस्ट बहुत अच्छा है। इसमें choclate फ्लेवर का ये popcorn आ रहा है। popcorn के ऊपर ऐसे लग रहा है जैसे choclate की कोटिंग की हुई हो। ये काफ़ी मज़ेदार लग रहा है मुझे। ये बहुत ही स्वीट है और मुझे पूरा यकीन है कि बच्चों को बहुत पसंद आएगा। बच्चों के साथ साथ मैं देख रहा हूँ मुझे भी पसंद आ रहा है, तो बड़ों को भी पसंद आएगा डेफिनेटली। ये थोड़ा थोड़ा डार्क choclate भी लग रहा है, क्योंकि choclate का कलर आप देख सकते हैं बिल्कुल ही डार्क ब्राउन है, बिल्कुल डार्क ब्राउन है। ये जैसे डार्क choclate का कलर होता है उस तरह के कलर्स के ये popcorn है।
और मीठे भी हैं। इससे पहले मैं आपके लिए रिव्यू लेकर आया था caramel पॉपकॉर्न्स का, तो उनका टेस्ट और इसका टेस्ट एक जैसा बिल्कुल भी नहीं है। उसमें प्योर caramel का टेस्ट था और वो काफ़ी मीठे थे। ये मिठास में उनसे थोड़े से कम है, लेकिन हैं ये भी मीठे। और इसमें भी मुझे caramel का थोड़ा थोड़ा फ्लेवर आ रहा है, लेकिन वो ज़्यादा caramel फ्लेवर था। ये टिपिकल एक choclate फ्लेवर है और बहुत अच्छा टेस्ट दे रहा है। ये खाते हुए नाजरीन मेरा हाथ बिल्कुल भी नहीं रुक रहा। मेरा दिल कर रहा है बस मैं खाता जाऊँ, खाता जाऊँ और खाता ही जाऊँ। इसको मैं थोड़ी प्राइस रखनी चाहिए थी ना, वो थोड़ी कम रखनी है। हंड्रेड मुझे थोड़े से ज़्यादा प्राइस लग रही है, थोड़ा सा मुझे ओवर प्राइस लग रहा है ये। मुझे कोई भी इस तरह का नहीं मिल रहा जिसके ऊपर choclate कोटिंग ना की हुई हो। ये choclate कोटिंग यूनिफॉर्म है बिल्कुल, हर popcorn के ऊपर मुझे एक ही तरह की और एक ही जैसी choclate कोटिंग मिल रही है और ये मुझे इसकी बहुत अच्छी चीज़ लगी है। वरना इससे पहले हम जो caramel फ्लेवर के या चीज़ फ्लेवर के पॉपकॉर्न्स खाते हैं, वो मुझे काफ़ी दफ़ा ऐसा लगा है जैसे एक popcorn पे कोटिंग है और दूसरे पे नहीं है। तो ये जो है ना, ये हर corn के, हर popcorn के ऊपर एक ही जितनी, एक ही तरह की कोटिंग आ रही है और एक ही तरह का मीठा है। तो ये एक मज़ेदार सा कॉम्बिनेशन है, नई चीज़ थी, मैंने सोचा आपके लिए क्यों ना इसका रिव्यू किया जाए और ये बहुत आला चीज़ है। मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप लोग भी ये ज़रूर ट्राई करें। जी तो नाज़रीन, ये था हमारा आज का रिव्यू। मैं उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। इसको जो मैं मार्क्स दूंगा वो होंगे नाइन एंड हाफ़। वैसे तो मैं इसको पूरे मार्क्स देता टेन में से टेन, लेकिन जो मैंने थोड़ा प्राइस का बताया ना, इसको प्राइस थोड़ी कम करनी चाहिए थी, क्योंकि ये पाकिस्तान में इस प्राइस पे लॉन्च हुआ है तो ये मेरे ख्याल से और बढ़ेगा प्राइस में। तो एक दो अरसे के, एक दो महीने के बाद आप देखेंगे ये वन टेन या वन ट्वेंटी का आपको मिले। वल्लाहु आलम शायद कम ज़्यादा ना भी करेंगे, इसी प्राइस पे मेंटेन रखें। लेकिन ये डेफिनेटली एक ट्राई मस्ट है इसकी। आप भी ज़रूर ट्राई करें, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।